Welcome friends, hope आपने इसके previous session की वीडियो में आपके website के अंदर जाकर navigation menu को create कर लियाओ और इस session में हम लोग website के structure को समझेंगे जो बहुत ही important है अगर आपने structure समझ लिया तो website create करना आपके लिए चुटकी का काम हो जाएगा तो चला हम लोग structure समझते हैं हमारे builder टूल का जो structure है उसके mainly तीन elements है section जो main section होता है number two row जो उसके अंदर के जो column से उसे divide करता है and number three element जो की actual आपके website का content होता है element यानि अगर आपको text add करना है तो element हुआ अगर आपको image add करना है website में तो element हुआ so इन तीन चीज़ों को सबसे पहले हम लोग practically हमारे builder उसके अंदर समझते हैं so let's begin अगर मैं मैं मेरे website के blank page के उपर हूँ और blank page के उपर यहाँ आप आप देख सकते हो कि जो blue color में आपको दिख रहे है that is section उसके बाद नीच आप आओगे तो row जो आपको थोड़ा सा green color में दिखाए देगा that is basically row और उसके अंदर में आपको एक black color का जो plus symbol दिखाए देगा this is basically element अब friends section आपको तब change करना होता है जब आपको आपके section का background color change करना होता है row आपको तब change करनी होती जब आपको columns change करने होते है यानि कि मानलो 50-50% में है उसके आपको two-third, one-third करना है आगे देखते हैं और elements से वो आपके actual elements होगे हैं अब letters से मैं इस row को delete करा हूँ उस section के अंदर सबसे पहले हमें add करना होता है row अब row के अंदर friends यहाँ पर देखते हूँ full width, half half, 3 column, 4 column, यहाँ पर 2 by 3 और 1 by 3 उसके बाद पहले 1 by 3 और 2 by 3 उसके बाद 25%, 75, 75, 25 और यहाँ पर 50 उसके बाद 25, 25 इस तरीके से जो सारे break up से वो 1 half, so यहाँ पर आप देख सकते हो 50 50 आ चुका है इसे मैं close कर रहा हूँ, so यह हुआ मेरा section, यह हुई मेरी row जिसमें 1 half 1 half है और यह जो black है that is actually a content, इस element को मुझे add करना है, let us say मैं add कर रहा हूँ text, so यहाँ पर मैंने text search किया, text मैंने यहाँ पर add कर दिया, और जो भी आपका text है, उसे आपको यहाँ पर type करना है, this is my first text, उसके बाद friends यहाँ से भी आप bold detailing कर सकते हो, but वो मैं advice नहीं करता, आपको जाना है design में, design के अंदर जाकर आपको जितने भी changes करने कर सकते हो, फिराल education purpose के लिए मैं जारो text design में, उसमें इसे bold कर रहा हूँ, इसके जो font size है में थ text को add करना है, यह मेरा heading हो गया, तो नीचा mouse पर hover करोगे, यहाँ पर plus symbol आएगा, let us say plus, और again मैं text add कर रहा हूँ, that's it, और यहाँ पर मैं text को insert करूँगा, अब मेरे पास friends already कुछ text है, तो मैं यहाँ से कुछ text को select कर रहा हूँ, copy and then paste, that's it, so यह half section हो गया, और इस half section में मुझ click करूँगा, और उसके बाद image module, so image element add कर दिया, अब यहाँ पर image आपको upload करनी है, और friends, जो existing images आप upload कर चुके, वो आपको media दिखाए देगी, आप चाहो तो अलग से भी image को upload कर सकते हो, फिलाल education purpose के लिए, मैं letters से यह वाली image को select कर रहा हूँ, और उसके बाद upload हैं image, और उ point of time पर अगर आपको इसे लगता है कि मुझे image change करनी है, तो again उसके mouse को उसके उपर ले जाओ, setting पर click करो, image पर upload पर click करो, और उसके बाद image को change कर सकते हो, let us change the image, this one is fine, और उसके बाद upload an image, that's it, यहाँ पर image आचुके, अब friends, यह जो section है, पूरा blue color का, वो पूरा section है, और उ columns है, अब friends, मुझे section को अगर background देना है, तो let us say मैं section के setting में जाँगा, one second, section के यहाँ पर setting में जाना है, उसके बाद background, उसके बाद color देना है तो color, gradient देना है तो gradient, image देना है तो यहाँसे image, और video background देना है तो video background भी अप दे सकते हो, फिलाल मैं colors पर आ रहाँ, add a color, and let us say मैं color दे रहाँ, blue, so यहाँ पर मेरा section आ चुका है, और blue color दे दिया, और उसके बाद tick, उसके बाद यह जो text है, इसके color मुझे change करना है, mouse ले जाओ, setting, उसके बाद जैसे मैंने कहा कि यहाँ से भी color change कर सकते हैं, लेकिर वो मैं advice नहीं करता, design में जाओ, उसके बाद text, और background color white है, तो by default से dark कर दो तो dark हो जाएगा, so I'll select light, easy, उसके बाद इस text के उपर भी mouse दे जाओंगा, settings, design, text and light, perfect, अब friends, मुझे यहाँ पर center में कोई text चाहिए, यानि इसके नीचे full width में text चाहिए, तो क्या मैं row add करूं, या मैं blue color का section add करूं, एक मिरिट, section का जो color है, मैं color is fine, okay, so हमारा section add, उसके बाद हमारी row है, यानि two column, 50%, 50%, देख सकते हैं, यहाँ पर column setting, उसमें 50V selected है, fine, अब friends, मुझे यहाँ पर text चाहिए, जो यहाँ से full width में होने चाहिए, तो क्या मैं section add करूं, section add करूं, section add करने के लिए blue पे जाना है, देख सकते हो blue square एक्टिवेट हो चुका है, अगर row add करना है आपको, तो row के यह जो green symbol है, उस पर आपको click करना है, और इसके नीचे को content add करना है, तो यहाँ पर, और इसके नीचे आपको content add करना है, तो यहाँ पर, अब मुझे full width पे text चाहिए, तो आपको decide करना होगा, कि क्या जो full width text है, वो same green background में चीए, या अलब तरीगे के, जो background है, उस में चीए, अगर अलब तरीगे के background में चीए, तो आपको नया section add करना होगा, same background में चीए, तो simply आपको एक row को add करना होगा, simply row पे click करो, और आपको पूछेगा, किस type के आपको row चीए, तो मैं select करूँगा, full width, full width row add करने के बाद, यहाँ पर कुछेगा, आपको text add करना है, या जो भी element add करना है, so add a new element module, and then text, simple, और मेरे पास already text है, I'll select it, paste it, design में जाकर, text में जाकर, light, and bold, थोड़ इसे में font size को increase कर रहाँ, there it is, and then accept, so friends, same section के अंदर हमने अलग row add की, अब same row में हमने क्यों continue किया, क्योंकि यह जो row थी, देख सकते हैं, आप row setting में जाकर, यह half-off था, और हमें नए तरीके का एक पूरा row चीज, इसमें मुझे full width row चाहिए, इसलिए आपको row change करना है, अब friends, again, यहाँ नीचे जाकर, हमें section add नहीं कर रहा है, मैं एक row add करा इसी अलग तरगे के background में हो, तो उस case में मुझे पूरा का पूरा section नहीं लेना पड़ेगा, यहाँ नीचे, last में जाकर, और यहाँ पर कौन सा section चाहिए, regular, speciality या full width, फिलाल में select करो regular, इन सारी चीज़ों को हम detail में cover करेंगे, पूरे sections यहाँ पर दिए हुए, जैसा आपक इसी row चाहिए, let us say मुझे, again, one third, one third, one third चाहिए, तो यहाँ पर row एड़ चुकी, और row एड़ कनने के बाद, by default, वो element एड़ कनने के लिए कहेगा, फिलाल में close करो, तो देख सकते हो, यहाँ पर section आ चुका है, और यहाँ पर row आ चुकी, अब यहाँ पर again आखको, जो भी content add करने, वो content add कर सकते हो, जैसे कि images, upload, and this one icon and upload, यहाँ पर image आ चुकी है, उसके बाद design में जाकर alignment, मैं click करूँगा, center, so image center में आ चुकी है, टिक, उसके बाद again, second में जाकर, again मैं click करो image, उसके बाद image upload, already मेरे पास कोई image है, उसे select कर रहा हूँ, upload an image, image, design, alignment, and then center, there it is, और यहाँ पर third element भी में image add कर रहा हूँ, simply image, upload, and image, and upload an image, उसके बाद click, और इसे center करना रहे गया, तो simply इसके ओपर mouse कर सर ले जाओ, और उसके बाद setting, design, alignment, and then center, उसके बाद click, that's it, so यहाँ पर friends, देख सकते हो, एक row आचुके, जो तीन column के अंदर divided है, अब friends, any point of time, अगर आपको ऐसे लगता है कि इसी image के नीचे, अगर आपको कोई और element चीए, तो simply आपको element add करना है, ना की row, so image, upload, and then we'll select this one, upload, design, alignment, center, simple steps है, that's it, आचुका है, so फिलाल इस element के उपर मैं hover करके delete करा हूँ, that's it, अब friends, मान लो, मुझे इसके नीचे कुछ अलग तरिके का section चीए, जिसमें की left side पर text हो, और right side पर video हो, या तो left side पर video, right side पर text हो, और मुझे उसका जो ratio हो चाहिए 50-50, अब आपको यह सवाल अपने आपको पोछना है, कि क्या जो मुझे, जो भी content add करने है, वो same row के अंदर set हो सकते, तो नहीं हो सकते, क्योंकि friends, यह जो row है, वो 13, 13, 13 है, और हमें जो चाहिए 50-50, इसलिए हमें नया row लेना पड़ेगा, अब नया row same section में लेना है, या उसके लिए पुरा का पुरा section नया बनाना है, इसके लिए अपने आपको सवाल बोचिए, कि क्या मुझे same background के अंदर, जो content चाहिए, या नया background, तो लेक्टर से फिलाल मुझे same जो background है, उसके अंदर चाहिए, तो simply नीचे चाहिए, यानि row के उपर हुआर कीजिए, और row के उपर plus, और उसके बाद मुझे चाहिए 50-50, 50-50 यहां पर आचुका है, और by default यहां पर content add करने के लिए मुझे कह रहा है, तो देख सकते हो, same section with same background में, मुझे और किसी तरह का column का division चाहिए, तो उसके लिए में row add करूँगा, और अगर मुझे पूरा का पूरा background के साथ नए content चाहिए, तो मैं add करूँगा section, तो यहां से प्लस कर सकते हो, नीचे भी जाकर प्लस कर सकते हो, अब उसके बाद यहां पर text, और उसके बाद text, आपके content को type कीजिए, फिलाल मैंने copy करके रखा है, and design में जाकर, text में जाकर, bold, italic, that's it, तो यहां पर text आ चुके, और right side में, जो हमारा second column है, उसमें plus symbol पे जाकर, I'll select video, so video, और उसके बाद चाहो तो, वीडियो जाए, उससे आप upload कर सकते हो, और अगर आपके पास YouTube की वीडियो है, तो YouTube की भी वीडियो की जो link है, वो आप डाल सकते हो, let us say, YouTube, उसके बाद video, इस link को copy करो, and then, हमारे tool में आकर paste करो, और उसके बाद, tick, so friends, यहाँ पर हमारे text और वीडियो आचुकी है, so again friends, अगर आपको नए तरेका का column चाहिए, जिसके अंदर जो आपके column है, उसमें variation आ रहा है, जैसे 1.5 से 1.3, 1.3, 1.3 चाहिए, या 1.2 से 1.4, 1.4, 1.4 चाहिए, तो उस case में आपको row add करना है, provided आपको same background के अंदर, उस त प्रेका का background चाहिए, तो आपको totally new section को add करना है, अब चलो practically हम हमारे magnet marketing website के ओपर इससे समझते, इस slider को छोड़ दो, अभी यहाँ पर आप देख सकते हो, थोड़ा सा white background है, यह हुआ हमारा 1.3 या तो 75 and 25% चीक है, उसके बाद यह वाले content मुझे चाहिए, but friends, इसका background चेंज तो मैं क्या करूँगा, इस particular row को add करने से पहले, मैं एक नया section create करूँगा, नए section में देख सकते हो, बीछे यह green दिख रहा है, मैंने background image add कर दी, पूरे section में, उस section में मैं सबसे पहले row add करूँगा, row consider करूँगा, full width, उसके बाद मैं एक और row add करूँगा, जिसके अंदर मै मैं तीन column define करूँगा, अब friends, यह जो text है, यह full width है, यानि इसमें कोई column नहीं है, यह पूरा का पूरा center में आ गया, और यह वाला जो row है, यह पूरा नया row है, जिसको मैंने तीन पार्ट में divide किया, 1, 2 and 3, उसके बाद friends, मुझे यह वाला जो content है, यह भी again full width जो row है, तो इ मैंने full width में ले लिया, उसके बाद again नहीं row add की, 1, 3, 1, 3, that's it, उसके बाद नए background के लिए नया section, 1, 3, 1, 3, 1, 3 की row, उसमें मैंने content add कर दिये, again 1, 3, 1, 3, 1, 3, इसी row को duplicate करके content change कर दिये, again friends, यह एक नया section add हो गया, and again यह full width हो गया, और उसके बाद footer, that's it, so friends, जब भी आप आपको background पुरा का पुरा change करना है, तो नया section लेना है, same section के अंदर, जब आपको different column का कोई structure चाहिए, तो आपको row change करना है, यानि 1 by 2, 1 by 2, say 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4, 4 column, और उसके बाद जो भी आपको content add करना है, तो element आप add कर सकते हो, section is blue, row is green, and element is black, so this concludes our session, और next session में हम लोग practically page को edit करना या फिर create करना, start करेंगे, thank you very much.